नमस्कार प्यारे बच्चों, मैंने Three Questions जो चैप्टर आपका इसका फर्स्ट पार्ट आपको करवा दिया है, जिसका लिंक आपको सेकंड पार्ट के वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आज हमारी सेकंड वीडियो है सेम चैप्टर से जो सेकंड पार्ट हम करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का पार्ट। सेकंड पार्ट हमारा यहाँ से शुरू होते हैं। The king turned round and saw a bearded man running towards them. His hands were pressed against his stomach, from which blood was flowing. The king turned round. राजा चारों ओर घूमता है, turned round and saw a bearded man, और एक बियर्डेड मैन, दाढ़ी वाले आदमी को देखता है, रनिंग टुवर्ड्स हिम, जो उसकी ओर दौड़ रहा था, टुवर्ड्स की ओर, टुवर्ड्स मीन्स होता है की ओर, उसकी ओर दौड़ रहा था एक बियर्डेड मैन, बियर्डेड मैन दाढ़ी वाला आदमी, टुवर्ड्स की ओर। Again the king turn round, राजा चारों तरफ घूमता है और देखता है, उसने देखा कि एक दाढ़ी वाला आदमी उनकी ओर दौड़ता हुआ आ रहा है, उसकी ओर और सन्यासी की ओर, जिसे वो अपने क्वेश्चंस का जवाब लेने के लिए वहां पे पहुंचा था। His hands were pressed against his stomach, और उस आदमी ने जो दौड़ कर आ रहा था उनकी तरफ, उसके हाथ were pressed against his stomach, उसके पेट से सटे हुए थे, यानी पेट को वो अपने दोनों हाथों से पकड़े हुए था। From which blood was flowing, जिससे ब्लड खून है, रक्त है, वो बह रहा था, फ्लोविंग बह रहा था। When he reached the king he fainted, जब वो राजा के पास पहुंचा ही फेंटेड, वो बेहोश हो गया। फेंटेड मीन्स लॉस्ट कॉन्शियसनेस, अपने होश हवास उसने खो दिए, मतलब वो बेहोश हो गया, फेंटेड बेहोश हो गया। And fell to the ground, और वो जमीन पर गिर पड़ा। The king and the hermit, राजा और उस सन्यासी ने removed the man's clothing and found a large wound in his stomach. उन्होंने उस आदमी के पेट से कपड़े को हटाया, जो वो कपड़ा डाले हुए थे, पहने था, उसको हटाया, एंड फाउंड, और पाया कि एक लार्ज वाउंड है इन हिज स्टोमच, उसके पेट में एक बहुत ही बड़ा घाव है। The king washed and covered it with his handkerchief, राजा ने उस घाव को साफ किया, वॉश्ड धोया, उसको साफ किया मतलब, एंड कवर्ड इट और इसे ढक दिया, विद हिज हैंडकरचीफ, अपने रुमाल के साथ, जो छोटा सा उसके पास टॉवल था, पीस ऑफ क्लॉथ था, उसके साथ उसने उस आदमी के घाव को कवर कर दिया ताकि उस पर कोई बैक्टीरिया वगैरह न आए, उसमें दिक्कत ना हो उस आदमी को। But the blood would not stop flowing, लेकिन उस कपड़े के लगाने पर भी उस आदमी का रक्त बहना बंद नहीं हुआ था। फ्लोविंग, स्टॉप फ्लोविंग, बहना बंद नहीं हुआ था। The king redressed the wound until at last the bleeding stopped. तो राजा ने रीड्रेस्ड, उस पर दोबारा पट्टी कर दी। रीड्रेस्ड द वाउंड, घाव पे दोबारा पट्टी कर दी। रीड्रेस्ड, ड्रेस्ड मतलब पट्टी करना, ड्रेसिंग करना उसकी। अनटिल जब तक कि अंत में एट लास्ट जो ब्लीडिंग है वो नहीं रुकी, ब्लीडिंग स्टॉप्ड, जब तक राजा ने उस तक दूसरी बार पट्टी कर दी उसके ऊपर ताकि वो ब्लीडिंग को रोक सके। द मैन फेल्ट बेटर, उस आदमी को काफ़ी अच्छा महसूस हुआ, अब उसका जो पेन था वो अब कम हुआ। And asked for something to drink, और उस आदमी ने राजा से कुछ पीने के लिए कहा कि वो मांग करने लगा कि उसको ड्रिंक करने के लिए कुछ वाटर वगैरह दिया जाए। The king brought his fresh water and gave it to me to him. राजा ताज़ा पानी लेकर आया, ब्रोट लेकर आया, फ्रेश वाटर ताज़ा पानी, and gave it to him, और उसे पीने, पीने के लिए दिया। By this time the sun had set, इस समय तक जो सूरज छिप चुका था, हैड सेट छिप चुका था, एंड एयर वाज कूल, और ठंडी हवा हो गई थी। The king with the hermit's help carried the wounded man into the hut and laid him on the bed. राजा ने हर्मिट की मदद से, संन्यासी की मदद से, carried the wounded man, carried ले आया उस वाउंडेड मैन को, घायल आदमी को, वाउंडेड घायल मैन आदमी, उस घा-, घायल आदमी को इनटू द हट, अपनी झोपड़ी में ले आया, and laid him on the bed, और उसको लेड लेटा दिया बेड के ऊपर। The man closed his eyes, आदमी ने अपनी आँखें बंद कर ली, एंड ले क्वाइट, और वो शांति से वहाँ पे लेटा रहा। The king tired by his, his walk, राजा अपनी चलने से वो थक गया था, टायर्ड हो गया था। And work he had done, और उस काम से जो राजा ने किया था उससे अब थक चुका था। Lay down on the floor, वो भी फर्श के ऊपर लेट गया। And slept throughout the night, और वो पूरी रात सोता रहा फिर आदमी। When he awoke, जब वो जागा, it was several minutes before he could remember. When he awoke, जब वो जागा, it was several minutes, कई मिनट हो चुके थे, सेवरल होता है कई मिनट्स हो चुके थे, बिफोर ही कुड रिमेंबर, इससे पहले कि उसको कुछ याद आता।
Where he was और who the strange bearded man laying on the bed was. उसको ये याद आ कि वो कहाँ था, वेयर ही वाज या who the strange bearded man, और वो अजीब अजनबी दाढ़ी वाला आदमी कौन था, laying on the bed was, जो बेड के ऊपर लेटा हुआ था, वाज था, वो कौन था। फॉरगिव मी, मुझे माफ़ करना, said the bearded man in a weak voice. मुझे माफ़ करना, उस बियर्डेड दाढ़ी वाले आदमी ने एक वीक वॉइस में, बड़ी कमज़ोर सी आवाज़ में कहने लगा, क्योंकि ज़्यादा खून बह चुका था, वो घायल था, इस वजह से वीक हो गया था। तो उस वीक आदमी ने वीक सी आवाज़ में, उस दाढ़ी वाले आदमी ने, बियर्डेड मैन ने कहा कि when he was, when he saw the king was awake, जब उसने देखा कि राजा जागा हुआ था। Forgive me, said the bearded man in a weak voice when he saw that the king was awake. मुझे माफ़ करना, दाढ़ी वाले आदमी ने कहा एक बहुत ही कमज़ोर सी आवाज़ के साथ, जब उसने देखा कि राजा जागा हुआ था, जागे हुए राजा को, राजा जाग चुका था, और उसने राजा को कहा एक बहुत ही वीक आवाज़ में, I do not know you, मैं तुम्हें नहीं जानता, and have nothing to forgive you for, और नहीं मेरे पास कोई कारण है, हैव नथिंग, मैं कुछ नहीं रखता, टू फॉरगिव you for, जिसके लिए मैं तुम्हें माफ़ कर पाऊँ, सेड the king, राजा ने कहा। You do not know me, तुम मुझे नहीं जानते, बट I know you, लेकिन मैं तुम्हें तो जानता हूँ। I am that enemy of yours, मैं तुम्हारा दुश्मन हूँ। I am that enemy, मैं वो दुश्मन हूँ आपका, ऑफ योर्स, आपका, हु स्वॉर, जिसने सौगंध उठाई थी, स्वॉर मतलब कसम उठाई थी, रिवेंज ऑन you, तुम्हारे ऊपर बदला लेने की, रिवेंज ऑन बदला लेने की। तो उस घायल आदमी ने राजा को बताया कि मैं आपके उन दुश्मनों में से हूँ जिसने स्वॉर, सौगंध उठाई थी, रिवेंज ऑन यू, तुम्हारे से बदला लेने के लिए। क्यों बदला लेना चाहता था वो आदमी, ये उसने फिर आगे बताया, because you put my brother to death, क्योंकि तुमने मेरे भाई को मृत्युदंड दिया था। Put my brother to death, put to death, मृत्युदंड दिया, मृत्यु दंड देना, put to death. And seized my property, seize कर लिया और मेरी, सॉरी, सीज कर लिया और मेरी प्रॉपर्टी को आपने सीज कर लिया, कैप्चर कर लिया। तो इस वजह से मैं आपसे बदला लेना चाहता था, ऐसा उस वीक, वाउंडेड मैन ने राजा को एक्सप्लेन किया।
I knew you had done alone to see that hermit, मैं जानता हूँ कि you had gone alone, तुम अकेले गए थे, to see that hermit, to see मिलने जाना, देखने के लिए, मिलने के लिए, टू सी। मुझे पता है कि आप हर्मिट से अकेले मिलने के लिए जा रहे हो या आप हैड गोन जा चुके हो। And I made up my mind, और मैंने मेड अप my mind, मैंने विचार कर लिया था, मेड अप बना लिया था, my mind अपने दिमाग को ऐसा बना लिया था, अपना ऐसा विचार बना लिया था, टू किल you कि मैं आपको मार दूंगा। On your way home, on your way तुम्हारे रास्ते में, वे मतलब रास्ता, होम जो घर की तरफ जो रास्ता है, जब आप उसके ऊपर जाओगे तो मैं तुम्हें मार दूंगा। ऐसे मैंने मेड अप my mind, मैंने अपने माइंड में सोच लिया था, विचार कर लिया था। But the day passed and you did not return, लेकिन दिन गुजरते गए, and you did not return, और तुम लौट कर नहीं आए घर की तरफ, और दिन गुजरा जा रहा था, गुजर चुका था। So I left my hiding palace, इसलिए जहाँ पे मैं छुपा था, हाइडिंग पैलेस, हाइडिंग छिपने का स्थान, उसको मैंने छोड़ा, उससे मैं बाहर आ गया, लेफ्ट छोड़ के मैं बाहर आ गया उस हाइडिंग प्लेस से जहाँ पे आपको मारने के लिए मैं पहले से छिपा बैठा था, घात लगाने के लिए, उस हाइडिंग प्लेस से, पैलेस जगह हाइडिंग छिपने की जगह से मैं बाहर आ गया। And I came upon your bodyguard, और फिर मैं केम अपॉन your bodyguard, तुम्हारे बॉडीगार्ड के जकड़ में आ गया, केम अपॉन मैं उनकी नज़र में आ गया, उनके द्वारा पकड़े जाने के डर से मैं वहाँ से भागा। Who recognised मी, और जैसे मैं उन्होंने मुझे देखा तो उन्होंने मेरे को पहचान लिया। Who recognised मी, जिन्होंने मेरे को रिकॉग्नाइज कर लिया, recognised me and wounded me, और मुझे घायल कर दिया। कोई शस्त्र चला के, कोई अस्त्र चला के उन्होंने उसको घायल कर दिया। I escaped from him, escaped, escaped होता है बचकर भाग निकलना, एस्केप्ड क्या होता है बचकर भाग निकलना, और मैं वहाँ से बचकर भाग निकला उनसे, फ्रॉम हिम उनसे। But I should have died if you had not dressed my wounds, लेकिन I should have died, मैं मर गया होता, इफ अगर, यदि, you had not dressed my wounds, तुमने मेरे घाव को, वाउंड को, माई वाउंड्स को ड्रेस नहीं किया था, ड्रेस मतलब उन पर पट्टी नहीं की होती। I wish to kill you, मेरी इच्छा थी, मेरी विश थी, टू किल you तुम्हें मारने की, आपको मारने की। And you have saved my life, और आपने मेरा जीवन बचा दिया। Now if I live, अगर अब, नाउ अब, if I live, अगर मैं जीवित रहता हूँ, आप मुझे नहीं मारते, I will serve you as your most faithful servant, तो मैं आपकी सेवा करूँगा। I will serve you, मैं आपकी सेवा करूँगा, as your most faithful servant, आपके बहुत ज़्यादा फेथफुल, फेथफुल क्या होता है फेथफुल, फेथफुल भरोसेमंद, भरोसेमंद नौकर के रूप में मैं आपकी सेवा करूँगा। And will order my sons to do the same, और अपने बच्चों को भी मैं यही आदेश दूंगा कि मेरे बच्चे मेरे बाद आपके लिए सेम काम करें, सेम तरीके से आपकी सेवा करें। फॉरगिव मी, मुझे माफ़ कर दो, मुझे माफ़ कर दो। तो अब जो जैसा कि हमने देखा और पढ़ा कि वाउंडेड मैन राजा के द्वारा बचाए जाने पर राजा के प्रति इतना कृतघ्न महसूस कर रहा था, इतना आभारी महसूस कर रहा था कि उसने राजा को सारी अपने बारे में सच्ची घटना बता दी कि वो किस तरह से राजा को मारने के लिए वहाँ पहुँचा था। लेकिन राजा के द्वारा बचा लिए जाने पर, उसके घाव पर पट्टी मल्लम पट्टी कर, किए जाने के बाद वो राजा के प्रति बड़ा आभारी महसूस कर रहा था और इसी वजह से अब उसने राजा को सारी बातें, सारी घटनाएं सच सच बता दी और कहा कि किस प्रकार से वो उसकी जीवन भर एक नौकर की तरह एक फेथफुल जो बड़ा विश्वसनीय नौकर होता है उसकी तरह वो उसकी सेवा करेगा। और उसके बाद will order my sons, और वो अपने सन्स को, his sons, he will order his sons to do the same service for the king. और उसने सोच लिया था कि वो अपने बेटों को भी, अपने पुत्रों को भी राजा की सेवा करने के लिए अपनी मृत्यु के बाद कहेगा। फेथफुल, लॉयल एंड ट्रू, तो ये जो वर्ड है इनको आप ऐसे आप याद कर सकते हैं। सेकंड जो वर्ड है ऊपर यहाँ पे सीज्ड, टुक बाय फोर्स, किसी को आप फोर्स बाय फोर्स, आप बाय फोर्स मतलब क्या बोलते हैं उसको कि ताकत के बल पर, बलपूर्वक आप उसको किसी से कैप्चर कर लेते हैं, कोई उसकी वेल्थ है, उसकी प्रॉपर्टी है, उसको सीज कर देते हैं। तो नेक्स्ट इसमें the king was very happy to have made peace with his enemy so easily. अब राजा बड़ा खुश था, राजा अब बहुत खुश था। He was happy to have made peace, कि उसने शांति बना ली थी, शांति कायम कर ली थी। Made peace, have made peace, उसने शांति बना ली थी विद his enemy, अपने एक दुश्मन के साथ, सो इजली, इतनी आसानी से, जैसे उसने सेवा की और वो उसका मित्र बन गया जो उसका दुश्मन था। So to have won him over as a friend, और साथ में उसने उसको एक एज ए फ्रेंड के रूप में भी विन ओवर कर लिया, उसको जीत लिया, उसके हृदय को जीत लिया।
He was he he not only forgive him, उसने न केवल उसको माफ़ किया, not only न केवल, बट ऑल्सो, बट क्या किया उसने, but said he would send his servants and his own doctor to look after him. तो राजा ने बदले में क्या किया, उसने न केवल उस आदमी को माफ़ किया, बट सेड बल्कि कहा कि he would send his servant, वो अपने नौकरों को भेजेगा, एंड his own doctor, और जो उसका पर्सनल डॉक्टर है राजा का, राजवैद, उसको भी भेजेगा वो, to look after him. Look after देखभाल करना, लुक आफ्टर होता है देखभाल करना, देखभाल करने के लिए वो उसके पास भेजेगा और उसके इलाज करवाएगा। And he promise to give back the man his property, और साथ में उसने वादा किया टू गिव बैक वापस देने के लिए, the man his property, उस आदमी को उसकी प्रॉपर्टी वापस देने के लिए उसने उसको वायदा किया। तो देखा बच्चों कितना अच्छा हुआ कि एक नेकी की और उसका जो फल राजा को मिला। शायद इन्हीं बातों में राजा के जो तीन प्रश्न हैं उनका जवाब छिपा हुआ है। तो चलिए देखते हैं। लीविंग the wounded man, उस घायल आदमी को छोड़कर जाते हुए, the king went out of the hut, राजा हट के बाहर निकला, वेंट आउट बाहर गया हट के, उस झोपड़ी के हर्मिट की, and looked round for the hermit, और लुक्ड राउंड वो चारों तरफ देखने लगा, फॉर the hermit उस संन्यासी को ढूँढने लगा। Before going away he wished once more to get answers to his questions. Before going away, before से पहले, गोइंग अवे दूर जाने से पहले, अवे दूर, गोइंग जाने से, दूर जाने से पहले, ही विश्ड उसकी इच्छा थी, वंस मोर एक बार फिर, टू गेट आंसर्स की वो जवाब प्राप्त करे, टू his question अपने प्रश्नों के। तो एक बार उसकी फिर इच्छा हुई कि उस संन्यासी से वो अपने प्रश्नों के उत्तर हासिल करे। The hermit was on his knees, hermit संन्यासी अपने घुटनों पर बैठा हुआ था, sowing seeds in the beds, beds मतलब क्यारियां, जो क्यारियां वो खोद रहा था जिसमें राजा ने उसकी मदद की थी, हर्मिट की मदद की थी, तो उन क्यारियों में सोविंग सीड्स वो बीज बो रहा था। That had been dug the day before, जो खोदी गई थी, that had been dug the day before एक दिन पहले जो खोदी गई थी। The king went up to the hermit, जो राजा हर्मिट के पास गया, संन्यासी के पास गया, एंड सेड और कहा, for the last time I beg you to answer my questions wise man. For the last time अंतिम समय के लिए, आई बेग you मैं आपसे प्रार्थना करता हूँ, टू आंसर my question मेरे प्रश्नों का जवाब देने के लिए, वाइज मैन बुद्धिमान आदमी, मैं आपसे अंतिम बार प्रार्थना कर रहा हूँ कि आप मेरे प्रश्नों का जवाब दें।
You have already been answered said the hermit. Hermit ने कहा कि तुम्हें पहले से ही तो जवाब मिल गया है। ऑलरेडी पहले से ही, you have already been answered, आपको पहले से ही जवाब मिल गया है। सेड the hermit, hermit ने कहा, still bending down to the ground, और अभी भी वो जमीन की तरफ झुके हुए था। झुके हुए, बेंडिंग, बेंडिंग डाउन, झुके हुए, बीज बो रहा था तो वो झुका हुआ था, ऐसे झुके झुके उसने राजा को जवाब दिया कि मैंने आपके प्रश्नों का जवाब ऐसे ही दे दिया है। And looking up at the king as he stood before him, और फिर वो राजा की तरफ देखने लगा। एट the king, राजा की ओर, एज ही स्टूड, जैसे वो राजा उसके सामने खड़ा हुआ था, फिर वो जैसे सीधा हुआ तो उसकी तरफ ऐसे बोलते हुए उसने राजा ने कहा, how have I been answered, how कैसे, हैव I been answered, मुझे कैसे जवाब मिला है, मुझे कैसे आंसर हो गया है। What do you mean, आपका क्या अभिप्राय है, मीन आपका क्या मतलब है, क्या अभिप्राय है। Don't do you not see, क्या तुम नहीं देखते, क्या तुम नहीं देखते या क्यों तुम नहीं समझते। रिप्लाइड द हर्मिट, हर्मिट ने कहा, इफ अगर, you had not pitied my weakness yesterday, अगर तुम्हें कल मेरी वीकनेस पर, कल बीते हुए कल, येस्टरडे बीता हुआ कल होता है और टुमारो आने वाला कल, if you had not pitied, pitied मतलब दया नहीं की होती, माई वीकनेस मेरी कमजोरी की, येस्टरडे कल, and had not dug these buds for me, and had not dug और नहीं खोदी होती आपने, दीज बड्स ये क्यारियाँ, फॉर मी, तो क्या होता, you would have gone away, और तुम वहाँ से चले गए होते, और तुम वहाँ से नहीं गए, तुमने तो मेरे पास समय लगाया मेरी हेल्प करने में, मेरी मदद करने में, लेकिन अगर तुम वहाँ पर कल तुमने मेरी मदद न की होती, मुझ पे दया करके मेरी कमजोरी को देखकर कल, तो तुम वहाँ पे से चले गए होते, वो क्यारियाँ नहीं खुदवाते, और you would have gone away, तुम वहाँ से चले गए होते। Then that man would have attacked you, then तब, that man वह आदमी, वुड हैव अटैक्ड यू तुम पर अटैक कर देता, अटैक कर दिया होता उसने, वुड हैव डन उसने ऐसा कर दिया होता, अटैक्ड यू तुम्हारे ऊपर अटैक कर दिया होता, and you would have wished you, and you would have wished you had stayed with me, और तुमने विश की होती, तुम फिर बोलते जब तुम्हें उस आदमी के द्वारा अटैक किया जाता तो तुम विश करते, और क्या विश करते कि you had stayed with me, कि काश तुम मेरे पास रह लेते, काश तुम मेरे पास मेरी मदद कर देते, क्यारियाँ खुदवा देते, तो ऐसे तुम विश करते। लेकिन अब तो ऐसा नहीं हुआ है, <coughs> तुमने, अ, पहले से ही मेरी मदद की और उसका प्रतिफल आपको मिल गया है।
Then the man would have attacked you and you would have wished you had stayed with me. तो अब तुम्हारी वो इच्छा पहले से ही पूरी हो गई है, क्योंकि तुमने, तुम गए नहीं, दया करी और वहाँ पे मेरी हेल्प की, मेरी मदद की। लेकिन अगर तुमने मेरी मदद नहीं की होती और तुम चले गए होते तो ये आदमी तुम पर अटैक करता, तुम पर जवान जानलेवा हमला करता और ऐसी स्थिति में घायल हो जाते तुम, तो तुम फिर कहते कि काश मैं ऋषि मुनि की, हर्मिट की मदद करता उसकी क्यारी खुदवाने में। तो ये अच्छा समय था। So the most important time was when you were digging the buds. तो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट टाइम क्या होता है, वो था was when you were digging the buds, जब तुम उन क्यारियों को खोद रहे थे, जब तुम उन क्यारियों को खोद रहे थे, मेरी मदद कर रहे थे, तो ये सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण काम होता है। And I was the most important man, और मैं सबसे महत्वपूर्ण आदमी था। To do me and to do me good was your most important business and I was the most important man. तो इसीलिए मैं तुम्हारे लिए वहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट आदमी हो गया, जिसकी वजह से तुम वहाँ रुके, जिसकी तुमने मदद की और अपने आप को घायल होने से बचा लिया। And to do me good was most important business, और मेरे लिए जो तुमने गुड किया, मेरे लिए जो अच्छा कार्य किया, टू do me good, मेरे लिए जो भले का कार्य किया, was the most important business, यही सबसे महत्वपूर्ण कार्य था कि तुमने मेरी मदद कर दी वहाँ पे, यही सबसे महत्वपूर्ण कार्य है दुनिया में। ऐसा उसने प्रश्न का जवाब दिया। तो यहाँ पे बच्चों ध्यान से देखना, तीनों प्रश्नों के जवाब आगे हैं। एक तो सबसे इम्पोर्टेंट टाइम क्या है, सबसे इम्पोर्टेंट टाइम क्या है, वुड है ये सबसे इम्पोर्टेंट टाइम क्या है, you would have wished that stayed. So the most important time क्या है कि यहाँ पे वर डिगिंग द बड्स, कि जब तुम क्यारियाँ खोद रहे थे, ये सबसे इम्पोर्टेंट टाइम है। और मोस्ट इम्पोर्टेंट मैन कौन है, वो है to do me good was the most important, और द मोस्ट इम्पोर्टेंट मैन कौन है, वो संन्यासी उसके लिए बन गया है, क्योंकि जिसकी वजह से वो रुका, जिसकी मदद करने के लिए रुका। और तीसरा जवाब यहाँ पे कि जो उसने भलाई का कार्य किया वही दुनिया में सबसे महत्वपूर्ण कार्य है, मोस्ट इम्पोर्टेंट बिजनेस है। तो इन दो लाइनों में आपके तीनों प्रश्नों का या राजा के तीनों प्रश्नों का जवाब यहाँ पे छिपा हुआ है। तो होप you understand बेटा। आफ्टरवर्ड्स, इसके बाद, when the man ran to us, जब वो आदमी हमारे पास दौड़कर आया, रेन टू अस, दौड़कर आया हमारे पास, the most important time was, सबसे महत्वपूर्ण समय था, when you were caring for him, जब तुम उसके लिए केयर कर रहे थे, तुम उसकी चिंता कर रहे थे, पट्टी कर रहे थे, मरहम लगा रहे थे। Because you had not dressed his wounds, Because if you had not dressed his wounds, क्योंकि because if यदि you had not dressed तुमने पट्टी नहीं की होती his wounds उसके घावों पर, ही वुड have died तो वो मर गया होता। बेचारा वो क्या था, वो मर गया होता। Without having made peace with you, बिना तुमसे शांति स्थापित किए, तुम्हारे साथ शांति बिना बनाए, क्योंकि वो उससे पहले तो तुम्हारा दुश्मन था, उसी इंटेंशंस के साथ वो तुम्हारे पास आया था, इसी इरादे से मारने के, शत्रु की दृष्टि से आया था। अगर वो मर जाता तो बिना तुमसे शांति स्थापित किए तो ये भी बहुत बुरा होता। So he was the most important man, वो सबसे महत्वपूर्ण आदमी है कि उसने तुम्हारे साथ पीस बना लिया। सबसे अच्छा आदमी वह है कि जो दुश्मन होने के बाद भी दोस्त बन जाए। ऐसा कुछ आप ऐसा काम कर दो इस दुनिया में। What you did for him was your most important business, और जो तुमने उसके लिए काम किया, तुमने उस पर दया दिखाई, उसके घायल, उसे घायल अवस्था में देखकर, तो ये सबसे अच्छा कार्य तुमने उसके लिए जो किया, ये सबसे इम्पोर्टेंट बिजनेस है इस दुनिया में, सबसे महत्वपूर्ण कार्य है। रिमेंबर, हमेशा याद रखो, then there is only one time that is important and that is and that time is now. हमेशा याद रखो, रिमेंबर then, याद रखो, there is only one time, केवल एक ही समय होता है, that is important, जो महत्वपूर्ण होता है, और वो है and that time is now, और वो टाइम अब है, जो अभी है, ये सबसे इंपॉर्टेंट टाइम है। It is the most important time, ये सबसे इंपॉर्टेंट टाइम है, because क्योंकि it is it is the only time we have any power to act, क्योंकि ये ऐसा समय है जब हमारे पास शक्ति है किसी कार्य को करने की, यानी कि जो हमारे बस में काम होता है और हम उसे कर सकते हैं तो हमें वो कार्य करना चाहिए जिससे मानवता की भलाई हो, ऐसा हमें कार्य करना चाहिए। हमें उसके लिए वेट नहीं करना चाहिए, क्योंकि हमारे पास पावर है उस काम को करने की, तो यही हमारे लिए क्या होता है, सबसे इम्पोर्टेंट टाइम होता है उसको करने का। जब हमारे पास पावर नहीं होती फिर हम उसके लिए पछताते हैं, काश मैं ऐसा कर देता। ऐसा नहीं होना चाहिए बच्चों। जब आप कर सकते हैं, आपके पास कैपेसिटी है पढ़ने की, लिखने की, तो आप पढ़िए, आप लिखिए, आप उसको आगे बढ़िए, ज़िंदगी में सफल होइए। जो आपने ड्रीम देखे हैं अपने मम्मी पापा के, जो आपकी, आपसे एक्सपेक्टेशंस हैं, उम्मीदें हैं, उनको पूरा कीजिए, ठीक है। तो यही है, क्योंकि फिर बड़े हो जाओगे फिर ये टाइम थोड़े आने वाला है। तो आज का टाइम आपका सबसे इम्पोर्टेंट है। ये संदेश है इस पोएम, इस स्टोरी में Leo Tolstoy की लिखी गई है ये। The most important, the most necessary person is the person you are, और सबसे नेसेसरी, सबसे ज़रूरी व्यक्ति, पर्सन, व्यक्ति, Is the person वो व्यक्ति होता है पर्सन होता है व्यक्ति is the person you are with at a particular moment और इसमें द मोस्ट नेसेसरी पर्सन सबसे ज़्यादा ज़रूरी व्यक्ति होता है is the person you are वो वो व्यक्ति होता है जो तुम हो विद इन पार्टिकुलर मोमेंट जिसमें कोई एक विशेष पल होता है। फॉर नो वन नोज़ क्योंकि कोई नहीं जानता what will happen in future कि भविष्य में क्या होगा and whether we will meet anyone else कि हम किसी को मिल भी पाएँगे कि नहीं। The most important business is to do that person good सबसे महत्वपूर्ण काम यह है कि उस व्यक्ति के लिए आप भलाई का काम कर दो। Because we were sent into this world for that purpose alone क्योंकि हम केवल उसी उद्देश्य के लिए, उस उद्देश्य को पूरा करने के लिए इस दुनिया में भेजे गए हैं। एक बार ये एंडिंग लाइन फिर देख लीजिए। द मोस्ट इम्पोर्टेंट बिजनेस सबसे महत्वपूर्ण कार्य है is to do that person good उस व्यक्ति का भला करने का है। सबसे महत्वपूर्ण कार्य किसी व्यक्ति का भला करना का है, या वो राजा ने किस प्रकार से उसका भला किया और किस प्रकार से उसके भला करने का जो कार्य का उसको फल मिला। तो किसी का भला करेंगे, किसी के लिए अच्छा करेंगे तो भगवान उसका फल हमें ज़रूर देगा। और जो भलाई के कार्य होते हैं, यही दुनिया में सबसे महत्वपूर्ण कार्य होते हैं। Because we were sent into this world for that purpose alone क्योंकि हमें इस दुनिया में इसी उद्देश्य को पूरा करने के लिए भेजा गया है, लेकिन हम इस दुनिया में आके अपने उस उद्देश्य को भूल जाते हैं। तो यहाँ पे ये चैप्टर आज हमने किया है। बच्चों, मैंने ये चैप्टर आपको करवा दिया है, लेकिन फिर भी इसकी कुछ एक्सरसाइज हैं, इसके कुछ क्वेश्चंस हैं। यदि आप इसके क्वेश्चंस चाहते हैं और इस चैप्टर्स के जो बैक एक्सरसाइज है, स्पीकिंग एंड राइटिंग से रिलेटेड है, जैसे ये वर्क या फिर और स्पीकिंग एंड राइटिंग का है, यहाँ पे थोड़ा और असाइनमेंट यहाँ पे दी गई असाइनमेंट टास्क है जो हमारा, ये जैसे फिलअप्स हैं, ये इसमें ये सेकंड क्वेश्चन है हमारा, sentences has two blanks fill ups, इनको डिस्कस अगर आपने करना है तो इसके लिए आपको मेरे को रिकमेंडेशंस भेजनी होंगी, कमेंट करके मुझे भेजना होगा। अगर आपके कमेंट आएंगे और आप बोलेंगे तो मैं इनको सॉल्व भी ज़रूर करवाऊंगा। ये नहीं हर लेसन के मैं आपको लेसन करवाने के बाद ये बैक एक्सरसाइज है या उसके क्वेश्चन आंसर्स है मैं ज़रूर करवाऊंगा, और वो क्वेश्चन आंसर्स जो पीडीएफ फॉर्म में भी आपको भेजूंगा और साथ में ही इनको डिस्कस भी करूंगा अच्छे से। ये सारे क्वेश्चंस हैं जो इनको मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा। ये और आप चाहेंगे तो इनका ट्रांसलेशन है, जैसे भी अब जिस भी तरीके मैं आपको बहुत अच्छे से करवाऊँगा। कहने का अभिप्राय ये है बच्चों, हर क्वेश्चंस का मैं आंसर आपको अच्छे से डिस्कस करूंगा और उसके आंसर्स पीडीएफ फॉर्म में भी दूंगा। तो प्यारे बच्चों, ये सभी कुछ जिसमें comprehension check, whatever the task is given at the end of the lesson, I will help you to complete that, to discuss with you and will help you to solve everything given at the end of chapter. So dear students, आपको अगर लगता है कि कोई चीज़ आपको मुश्किल लग रही है और आप मेरे को ऐसा कोई कमेंट देते हैं ऐसा, तो मैं ऑफ कोर्स आपकी मदद करूंगा और आपके साथ हमेशा खड़ा रहूंगा। तो ये हमारी जो सीरीज है six to twelfth NCERT English books को डिस्कस करने की है, पूरी तरीके से ट्रांसलेशन करना और उनके असाइनमेंट्स। तो इसके लिए एक ही बस छोटी सी आपसे डिमांड है बच्चों कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपने क्लासमेट्स, अपने दूसरे मित्रों को सिक्स टू ट्वेल्थ क्लास के जो भी हैं उनके लिए बोलें और वो सब्सक्राइब जितना भी आप करेंगे मुझसे इसके प्रोत्साहन मिलेगा बच्चों। ठीक है, मैं भी एक टीचर हूँ और मेरा एक काम है और मैं आपके लिए अच्छे से मदद करूँगा इसके लिए। तो thank you बच्चों, धन्यवाद दिल से बहुत ज़्यादा। तो आज की वीडियो काफ़ी है। Thank you, have a nice day.